आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज बात करेंगे YES BANK के बारे में। कैसा होगा Q3? Already speculation लगने शुरू हो गई हैं और साथ ही साथ में अगर एक्सपेक्टेशन से नीचे रहा तो क्या एक्शन होगा YES BANK के share price में, पूरा विश्लेषण करेंगे और अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएंगे। साथ ही साथ में टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू आपको बताया जाएगा कि क्या रणनीति होनी चाहिए आपकी यहां पर, क्या ये ऊपर जाने के लिए तैयार है। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें YES BANK की, तो पिछले दो क्वार्टर जब से प्रशांत कुमार जी ने इसकी बागडोर संभाली है, दोनों क्वार्टर प्रॉफिटेबल हो गए हैं। अगर आपको याद नहीं है तो हम याद दिलाना चाहते हैं, जब राणा ब्रदर्स हुआ करते थे इसकी सीईओ सीएफओ, तब उस टाइम पर इसमें 16,000 करोड़ 18,000 करोड़ के नुकसान हुआ करते थे। और जब से प्रशांत कुमार जी ने इसकी बागडोर संभाली है तो दोनों क्वार्टर पॉजिटिव आए हैं। उनका नेक्स्ट मुहिम है कि जीएनपीए को सिंगल डिजिट बनाना है। अभी उनका जीएनपीए 16 के आसपास है, पर वो आने वाले समय में उसके लिए काम कर रहे हैं और हमारी पूरी उम्मीद है जिस कार्यकुशलता से उन्होंने काम किया है दो क्वार्टर में आगे होगा। अब हमारी क्या एक्सपेक्टेशन है यहां से? स्ट्रीट की एक्सपेक्टेशन थोड़ी लो है, बट हमारी एक्सपेक्टेशन यहां पर 200 करोड़ का प्रॉफिट होना है इस क्वार्टर में YES BANK को। अगर इतना प्रॉफिट नहीं होता है, हमारी उम्मीद से नीचे रहेंगे रिजल्ट, तो शायद स्टॉक में एक नी जर्क रिएक्शन आए। टेक्निकली भी यहां पर थोड़ा सा पॉज होने का इंडिकेशन आ रहा है। तो पहले सबसे पहले आपको खबर बताते हैं। देखिए, आज एनएससी और बीएसई को ये नोटिफिकेशन गया है दिसंबर 31 को बाय YES BANK की ट्रेडिंग विंडो क्लोज कर दी गई है फॉर इनसाइडर ट्रेडिंग्स। तो जो भी इनसाइडर होल्डिंग्स स्टॉक रखते हैं उनके लिए ट्रेडिंग विंडो बंद कर दी गई है जनवरी 1 से लेकर till the declaration of quarterly financial result. जो क्वार्टर रिजल्ट दिसंबर 31 को खत्म होगा उसके लिए ये ट्रेडिंग विंडो बंद कर दी गई है। तो ये यहां से एक्सपेक्टेशन बन के आ रही है कि प्रॉफिट ज्यादा होना चाहिए, 200 करोड़ प्लस होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता है तो शायद एक नीजर्क रिएक्शन आएगा। Please consult your financial advisor before investing in trading. अब अगर हम बात करें इसके टेक्निकल पैरामीटर की, तो देखिए टेक्निकल पैरामीटर पर अगर हम YES BANK को देखें तो YES BANK का आज करीब करीब 12 करोड़ के शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं। तो रिजल्ट से पहले बड़ी एक कैंडल बनी है जिसमें ऊपर की विक्स है। देखिए ऊपर करीब करीब यहां पर 18 तक गया था ये Price, और फिर नीचे जाकर जो बंद हुआ है वो सत्रह रुपए पिचासी पैसे के आसपास बंद हुआ है। अगर इसका 15 मिनट का चार्ट देखें तो आपको समझ में आएगी सारी कहानी। शुरू में खूब तेजी से ऊपर बढ़ा, देखिए यहां से एक क्लियर कट अपवर्ड जर्नी इसने दिखाई थी, पर वो मेंटेन नहीं हो पाई, सस्टेन नहीं हो पाई वहां से। यहां से देखेंगे अगर तो देखिए यहां से ये गया यहां पर, उसके बाद कंटिन्यूअसली एक नीचे ट्रेंड बनता रहा। एक बार रिट्रेस करने की कोशिश की पर उसके बाद में फिर से ये यहां पर चलता रहा है। तो एक डाउनवर्ड प्रेशर आ रहा है, समझिए अट्ठारह रुपए के ऊपर इस स्टॉक पर।
और थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस करते हैं और देखते हैं कि क्या प्रक्रिया बन सकती है। अब अगर हम चार्ट के बेसिस पर इसको रेजिस्टेंस निकालने की कोशिश करें तो जो सबसे पहला रेजिस्टेंस इसका बनेगा वो बीस रुपए सत्तर पैसे के आसपास बनेगा। ये रेजिस्टेंस जब तक नहीं निकल जाएगा तब तक ये आगे की प्रक्रिया नहीं कर पाएगा। एक बार ये रेजिस्टेंस निकल के गया तो जो नेक्स्ट टारगेट इसका बनेगा वो बनेगा इकतीस रुपए के आसपास। तो एक काफी लंबा टारगेट है, एकदम इकतीस पहुंचना चाहिए जब ये 20 को क्रॉस करेगा। पर 20 क्रॉस करना इतना आसान नहीं है, एक बार में क्रॉस नहीं होगा जहां तक हमारी उम्मीद है based on our experience. Time ही बताएगा क्या होगा, हम यहां पर सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिखा रहे हैं। अब बुलिंजर बैंड ने काफी अच्छा पैरामीटर बनाया है इसके लिए। अगर देखें तो यहां से बाहर निकल गया था, दो कैंडल पूरी की पूरी बाहर थी, वो क्लियर इंडिकेशन है सत्तर परसेंट से ज्यादा हो चुका था कि यहां से गिरेगा और मीन तक आएगा। और देखिए कितना अच्छा पैटर्न बन रहा है, जिस चीज को हम हर वीडियो में बताते हैं। बुलिंजर बैंड एक बहुत बढ़िया हमारा फेवरेट इंडिकेटर है, हम कभी भी यहां पर नहीं खरीदेंगे। देखिए कुछ लोगों ने बीस के आसपास खरीदा होगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों अगर आपने बीस पे खरीदा है। यहां से हम इंतजार करेंगे, अगर हमें एंट्री करनी है तो कम से कम सत्रह तक आने का हमें इंतजार करना था। और हमारी व्यू है, जैसा हमने अपने चैनल पे इसको पहले बताया था, हमने इसको तेरह पे रिकमेंड किया था और अपने पेड कस्टमर्स को बारह रुपए पर भी खरीदा है, बारह रुपए अस्सी पैसे पर भी खरीदा है, और हमने यहां पर उन्नीस रुपए पर इसकी प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी अपनी। और ये हमने चैनल पर क्लियर कर बताया था उन्नीस और तेरह का रेंज है। अब ये यहां सत्रह के आसपास आ रहा है, दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, अगर रिजल्ट अच्छा आता है तो बीस तक जा सकता है, बीस क्रॉस नहीं करेगा, बीस जो उसका पहला हाई बना है वो क्रॉस नहीं करेगा, पर उम्मीद है कि ये अगर नेगेटिव रिजल्ट आते हैं तो पंद्रह रुपए चालीस पैसे के आसपास आने की कोशिश करेगा। दोनों पॉसिबिलिटी समझ के रखिए। मैकडी ने क्लियर कट एक सेल सिग्नल दिया है और मोमेंटम थोड़ा सा कम हो रहा है ट्रेडिंग एक्सपेक्टेशन रिजल्ट के बेसिस पर। यहां पर इंटरेस्टिंग पैटर्न बन रहा है। अगर आप एलिगेट इंडिकेटर देखें तो दोनों लाइन ग्रीन और रेड के बिल्कुल बीचों बीच है। अगर रेड के नीचे गिरता है तो हो सकता है ये यहां पर सोलह रुपए पचास पैसे के आसपास जाने की कोशिश करेगा। तो ध्यान रखिए दोस्तों, अगर इसने क्लोजिंग बेसिस पर सत्रह रुपए छप्पन पैसे का लेवल तोड़ा, सत्रह रुपए पचास पैसे मान लीजिए, तो ये सोलह रुपए पचास पैसे तक जा सकता है। आरएसआई एक न्यूट्रल जोन में है तो वहां से कोई ज्यादा घबराने वाली बात नहीं है। तो टेक्निकल पैरामीटर पर अभी वेट एंड वॉच की पोजीशन बन रही है क्लियरली। कंक्लूजन की अगर बात करें, अगर आपने YES BANK के शेयर रखे हुए हैं तो हमारी सलाह के मुताबिक अगर आपने उन्नीस पर खरीद, उन्नीस पर बेच दिए हैं तो बहुत अच्छी बात है। अभी थोड़ा होल्ड करके रखिए, अभी मत खरीदिए, लेवल राइट आने दीजिए। हम अपने चैनल पर फिर से बताएंगे कब इसको खरीदने का सही टाइम है और कब हम खुद और अपने पेड मेंबर्स को खरीदवा रहे हैं। इसके साथ में अगर आप यहां पर एवरेज करना चाहते हैं तो करंट मार्केट प्राइस में मत एवरेज कीजिए। हमारे हिसाब से पंद्रह सबसे पहला लेवल है जहां पर आप एवरेज करने की कोशिश कर सकते हैं। दूसरा लेवल होगा तेरह का। तेरह और पंद्रह के दो लेवल है जहां पर हम रिकमेंड कर रहे हैं खरीदने के लिए। हम सत्रह के ऊपर इसको खरीदने की रिकमेंडेशन नहीं देंगे आपको।
दोस्तों ध्यान रखिएगा, हमारे चैनल का रूल फाइव बाय फाइव, कम से कम पांच कंपनी में निवेश कीजिए और एक कंपनी में मैक्सिमम पांच का निवेश करना है आपको, पांच परसेंट से ज्यादा निवेश नहीं करेंगे। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की इंट्राडे ट्रेडिंग सिखाते हैं। अगर आपको ये ट्रेडिंग सीखनी है, eight thousand rupees per month के बेसिस पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। सीखने को भी मिलेगा और पैसे कमाने को भी मिलेगा। मेल ड्रॉप कीजिए, डिटेल भेज दी जाएगी। चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.